दुनिया में माया को सत्य मानते हैं। माया सत्य है ही नहीं, हमने उसको मान रखा है, हमारा ये बिलीफ बन चुका है। धरती लोक की चीज़ें जो हैं, यस, ये छोड़ने वाली नहीं है जब तक हम ना छोड़े। आपको डिसाइड करना है कि व्हाट नेक्स्ट, है ना। जीवन में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम नहीं जानते, है ना। अच्छी बात भी है, बुरी बात भी है, तो अच्छे पे फोकस लगाओ, क्योंकि हमारा जीवन जो है अच्छाई के लिए है, हम अच्छे बनने के लिए हैं, हम उन्नत बनने के लिए हैं, हम अपने अंदर पॉजिटिव परिवर्तन लाना चाहते हैं। तनाव का संकल्प, स्ट्रेस, टेंशन, मतलब इंसान के अंदर जाके वो कितना इफेक्ट करता है। अभी तो ये खैर मशीन नहीं आई, जिस दिन मशीन आएगी तो इंसान को पता चलेगा कि कितना अंदर से हमें हिला ही देता है, है ना। कौन क्या करता है, कौन नहीं करता है, वो सब चीज़ों से हमें ऊपर उठना होगा। अगर मान लीजिए कोई आपको लाइट दिख भी गई तो उससे हमें खुश नहीं हो जाना है या तनाव में नहीं आना है कि दूसरे दिन क्यों नहीं दिखी, अरे एक दिन दिखी थी अब नहीं दिख रही, क्या करें। अरे नहीं दिखी तो छोड़ो ना भाई, तुम लाइट देखने बैठे हो तो घर में चार पांच लाइट और लगा लो, दिखेगी, खूब दिखेगी। ऐसा, ऐसा नहीं है, ये आंखों से दिखने वाली चीज़ें नहीं है। कई बार bapuji ने कहा है आंखों से दिखने वाली अनुभूति नहीं है। अगर मान लो आंखों से आपको कुछ दिख भी गया ना तो वो सत्य नहीं हो सकता है। एक बात समझ लो, ज्ञानी व्यक्ति इन सभी वासनाओं से कैसे बचे। देखो जी, ऐसा है कि ये, ये संसार जो है ये वासनाओं से भरा हुआ है, ठीक है जी। अब इसमें आपको कितने गोते खाने हैं कितने नहीं खाने वो तो आपको तय करना है, ठीक है जी। आपको कहाँ कितना आनंद मिल रहा है कितना नहीं मिल रहा है। आप छोटे आनंद को लेके, अ, पकड़ के खुश हो रहे हैं और बड़े आनंद को छोड़ रहे हैं, परम आनंद को छोड़ के छोटे आनंद में आ रहे हैं। ये सब टेम्पररी बातें हैं, टेम्पररी चीज़ें हैं, कुछ ही समय का आनंद है, है ना। तो इन, इन चीज़ों में मत फंसो। तो ये साधनों का सुख है, संसार का सुख है, ये माया है। इस माया को भोग के कभी कोई सुखी हुआ ही नहीं है। ये सब चीज़ें, इच्छाएं, वासनाएं, कामनाएं, इसीलिए अर्जुन को बोला ना कि इच्छा, इच्छाओं की कामनाओं की नदियों में मत बहो अर्जुन, है ना। तो ये आपको तय करना है कि कितना आपको सुख भोगना है। ज्ञान से ही वैराग आता है, तो ज्ञान नहीं सुनेंगे तो वैराग नहीं आएगा। जाओ, मन को शांत रखो हर सिचुएशन में, ये आप ही के ऊपर, और ये प्रैक्टिस से हो जाएगा। इतना बड़ा कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है कि आप ये, अ, इतना बड़ा नहीं है कि आप इसे कर ही ना सके, कोई भी ना कर सके, ऐसा नहीं है। बहुत लोगों ने किया है, बहुत सारे उदाहरण हैं, बहुत लोगों के आप जीवन चरित्र सुनिए। ज्ञान और योग से बढ़िया कोई चीज़ नहीं है। मैं आपको यही कहूँगा, बार-बार कहूँगा, और ये आपको बार-बार प्रयास, अ, प्रयत्न करना है। सहज स्वभाव का बनना है, कपटी नहीं बनना है, होशियार नहीं बनना है, डेढ़ डाया नहीं बनना है, सिंपल बनना है। जो भी है सिंपल रहो, स्वस्थ रहो। अ, जो सिंपल जीवन जीते हैं ना, वही जीवन में सुखी हो सकता है। मतलब हाई फाई लग्जरी, ये वो दिखावा, शो सा नाटक फाटक, ये सब चीज़ों वाले लोग जो है ना अंदर से सुखी नहीं हो सकते हैं।
क्योंकि <clears throat> उनकी, उनके अंदर की जो ईगो है वो हर पल बढ़ती रहती है कि आज मेरे पास ये है, ये नहीं है, मतलब ये चीज़ें बढ़ती रहती है, चाहे शरीर को देख के हो या पैसा हो, डिग्री हो, मकान हो, ज़मीन हो या जो भी हो। तो ये सब चीज़ें आपको और भौतिकता में फंसाती है और भौतिकता में फंसने से आत्मा को दुख ही मिलता है, सुख कभी नहीं मिल सकता है, क्योंकि बुद्धि जब तक भौतिकता में रहेगी, लगी रहेगी, तो मन कभी भी शांत नहीं हो सकता।